मेश राशी वालो हो जाओ सावधान नहीं तो ये इंसान कर देगा तुम्हें परबाद पूरी तरह से बरबाद करना चाता है मिटाना चाता है और ये आपके खिलाफ शड़ेंतर रच रही हैं लेकिन दोस्तो आपको इसके बारे में बिलकुल भनक तक नहीं है आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को इसी विशे में बताने वाले हैं और हम आपको आज इस इंस प्राप नहीं हुआ गा और इस उपाय को मात्र एक बार कर लेने से आपके बड़े से बड़े शत्रु भी पूरी तरह से बरबाद हो जाएंगे और आपके सामनेवे जीवन में कभी भी खड़े होने की शमता इखटी नहीं कर पाएंगे वे आपका बुरा करने के बारे में भी नहीं सोच पाएंगे दोस्तों आप सभी को बताना चाहेंगे कि आप अपने जीवन काल में बहुत सारी परिशानियों का सामना किया है जो थोड़ी बहुत खुशिया आपको हासिल भी हो पाई है उसमें भी दूसरों की नजर आपको तुरंत लग जाती है आप कितनी भ परिणाम उसका कुछ नहीं निकलता और आपके मन में ऐसी भावन उत्पन हो जाती है कि भगवान हमारा साथ नहीं देता है दोस्तों आपको बता दे कि अब आप लोगों को यदि कोई अच्छा अनुभव प्राप्त होगा भी तो दोस्तों ये व्यक्ति उसको बरबात करन इसके साथ ही साथ वहीं दोस्तों दूसरों की काली नजर भी आपके जीवन में फिर से कलहे कलेश का मोहर तयार करने वाली है तो इसी के लिए आज हम आपको एक ऐसा मंतर भी देने जा रहे हैं जिसे यदि आपने जब भी दिन में आपको मौका लगे चाहे आप किसी भी इ अहसास बना रहेगा जी हां दोस्तों तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा शुरू से लेकर अंतक वीडियो के एक एक भाव को बारेकी से आपको समझने की आवशकता है क्योंकि हम ये बात जानते हैं कि आपने अपने जीवनकाल में जो भी खुशिया असल की हैं उनकी आ आप लोगों के लिए अब हम ऐसे ऐसे महाशक्तिशाली समाधान लेकर के आए हैं कि दोस्तों अब आपकी एक ही कोशिस से आपके शारे सत्रू परास्त हो जाएंगे और गुरू जी की करपा भी आप पर बरस्ती रहेगी जिहां दोस्तों ये चीज आपकी तकलीवों को पूरा देखें और वीडियो में बताई गई हर एक जानकारी को बारेगी से समझने का प्रयास करें क्योंकि आप इस बात का अनुमान लगा सकते हैं कि बहुत ही महनत के बाद इस तरह की ज्यानवर्दक वीडियो बनाई जाती है और आप से बस हम इतना सपोर्ट चाते हैं क आप वीडियो को पूरा देखें और यदि हमारे दोरा दी गई जानकारी से आपके जीवन में जिसी भी प्रकार का बदलाव आ जाता है आपको जरा भी फायदा हो जाता है तो हमारी महनत वसुल हो जाएगी अब आप से हाज जोड़कर निवेदन करते हैं कि अगर आप हमा व्यक्तियों के बारे में जो आपको बर्बात करने के बारे में सोचते रहते हैं तो दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं उन व्यक्तियों के बारे में कि वो कौन है देखिए आस पासीवे व्यक्ति है उस व्यक्ति का नाम शुरू होगा आर टी और पी से इन अ पैसे बचना है जीना मुश्किल कर रखा है उसे आप अपना पकट दुश्मन कह सकते हैं हलागि मांसिक तौर पर भावनात्मक तौर पर कुछ इस तरह के इनसान है कि आप कभी किसी से कठोर दुश्मनी नहीं मानते हैं आप किसी के लिए कभी बुरा नहीं सोचते आप मन से बड़े ही प्रेमी और नेक इंसान है लेकिन लोगों का क्या करें लोग तो हमेशा आपके खिलाफ ही रहते हैं और आपके खिलाफ शड़े अंतर करते रहते हैं तो अब आपको थोड़ा सा सतर्क होना है और कुछ ऐसे काम करने हैं जिससे की आपकी काम्यावी में लोग बादक ना बने। उपायों से किसी का अनर्थ नहीं होगा इसके लिए आप देख रहे हैं दोस्तो किसी के लिए भी बुरा नहीं करेंगे बस आपका जीवन सरल हो जाए और वह इनसान आपके बारे में सोचना छोड़ कर किसी और चीजों को सोचने लगेगा कहीं और वेस्त हो जाएगा मंत्र का जाप आप जरूर करें तबी दोस्तों आप लोगों को लाप की अनुभूती होगी आपका मन खराब हो आपको लगे कि आप परिशाने में फस चुके हैं और आपको कोई भी रास्ता नजर नहीं आ रहा हो तो आपके वल इस ही मंत्र का मन ही मन उच्चारण कर सकते हैं आप किसी भी अवस्था में हो कोई फर्क नहीं बढ़ता इसके लिए आपको विदी विधान की भी कोई आवशक्ता नहीं है जी हाँ दोस्तों यह सर्ववाधा मुक्ती मंत्र है और बहुती शक्ती शाली सिर्फ क्यारा बार आपको इसे जाप करने से आप इसका प्रभाव महसूस कर सकते हैं तो दोस्तों मंत्र को जड़ा ध्यान से सुनिए आपके दोस्तों हम बड़े खास तरीकिजे इस मंत्र को बता रहे हैं तो ध्यान से सुनिएगा मंत्र कुछ इस प्रकार है ओम नरसिंगाये विग्न हरे वज्र नकाये दही मही तन्नो नरसिंग प्रचो द जी हां दोस्तों मंत्र को आपको हमने बढ़ा दिया है पढ़के आप इसे दुबारा रिपीट करके भी सुन सकते हैं जी हां दोस्तों आप इसे नोट कर लें और इसे याद भी करें दो चार बार आप इसे बोलेंगे आपको याद हो जाएगा ये मंत्र इतना कठिन नहीं है तो इससे आपका मन चान्त होगा, आपकी हर एक मानसिक परिशानी दूर होगी, आपके अंदर आत्म विश्वास चागरत होगा. अब दोस्तों आप लोगों को ध्यान चे सुनना है एक ऐसा महाशक्ति शाली उपाय, जो आपके किसी भी शत्रू से आपकी मुक्ति करा देगा, और इस शत्रू का भी ध्यान पलट देगा. जी हां दोस्तों वे आपकी नहीं, फिर कहीं और ही विचारशील हो जाएगा, आपके बारे में सोचना बूल ही जाएगा. इस शत्रू का विनाश करना कह सकते हैं. तो यह उपाय मा भदरूप काली को समर्पित है, दोस्तों इस संसार में किसी भी बुरी शक्ति, बुरी भा होती हैं, तो अब आप जब भी भयंकर आपदा में फसेंगे, तो आपको निकालने का कार माता काली ही करेंगी, तो यह उपाय भी माता भदर काली के लिए समर्पित है, याद रखिएगा कि माता काली भदर काली में कोई भी अंतर नहीं है, जब माता को बहुत क्रोध आया, तो वो बन गई प्रचंड विक्राल रूप स्वरूपा काली और जब माता शान्त हुए तो बन गई भदर काली जी हैं इसके साथी साथ अब आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आखिरकार उपाय क्या है और कैसे करना है यह उपाय आप लोगों को अमावस्य की रात को करना होगा तो रातरी को लगपक नौ बजे या फिर दस बजे के आसपास आप लोगों को अपने पूजा घर में बैठना है दक्षिन दिशा की ओर मुख करके बैठना होगा दोस्तो काले कपड़े का आसन बनाना है और उसके उपर माता भदर काली की फोटो को स्थापित कर देन है और सचेमन से माता का आवहान करते हुए माता का पूजन करना है पूजन में हो सके तो लाल रंग या फिर काले रंग के फूल अवश्य चड़ाए लाल या फिर काले रंग का ही आपको प्रसाद चड़ाना होगा और पूजन करते समय माता के सामने एक नीबू अवश्य से अपले लौगों को इस निबू के उपर लाल रंग के सिंदूर से अपने शत्रू का नाम लिख लेना है और पूजा समाप्त होने के पसचात आपकू माता के सामरे उस निबू को काट देना है दोस्तो यह बिल्कुल साधारण से पिरक्रिया है और इसके बाद में आप लोगों को इस मंद्र की 11 माला जाब करना है मंद्र आपके दोस्तो हमने आपको मंद्र पहले हम बता चुकी इस बारे से देहां तो सुने क्रीम क्रीम शत्रुनासनी क्रीम क्रीम भट जी हाँ दोस्तो मंद्र के एक बार फिर से हम उचारित कर रहे हैं क्रीम क्रीम शत्रुनासनी क्रीम क्रीम भट दोस्तो इस मंद्र को भी आपको 11 माला जाब करना होगा बस दोस्तो आपकी पूजा समाप्त हो गई है और आपका प्रयोग पूर्ण हो चुका है और अब आपको इस प्रयोग के पूर्ण होने के बाद में माता से मन ही मन अपने जीवन के बारे में बाचीत करनी है उन्हें अपनी परिशानियां बतलानी है और जिस भी इनसान के लिए आपने यह प्रयोग किया है उस इनसान के बारे में भी आपको बता देना है अब सारी जानकारी, सारी जिम्मेदारी, माता की है और मा उस विक्ती की सोच आपके हिसाब से बदल देगी लिकिन हम आपसे यही कहेंगे कि आप इस उपाय को तब ही करें जब आप पूरी तरह से आस्वस्त हूं कि यह इंसान सच मुच में आपका प्रचंड सत्रू है तो ही आप इस उपाय को करें जी हां दोस्तो किसी भी मामुली सी बात को लेकर इस उपाय को किसी के से इक ना करें क्योंकि एक बार आपने उपाय को यदि कर दिया तो उपाय फिर वापस नहीं आएगा और जिस भी इंसान से आपका नाता है वे दोस्तों हमेशा के लिए मिट जाएगा तो दोस्तों आप इन खास उपाय को जरूर करें और हम आशा करेंगे कि आपके जीवर में जितने भी आपके शत्रू हैं उनसे अब आपको छुटकारा मिले और आप अपने जीवर में नए और बड़ी उपलब्दी हासिल कर पाएं तो दोस्तों आशा करते हैं कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करिएगा अगर आपने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर तबा दे तक कि हर प्रकार की जानकरी आप सभी को प्राप्थ हो सके मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई और अंतक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद